Guys welcome back to other video. आज हम खेलने वाले माइनक्राफ्ट। सो देख रहे हैं हम एकदम बढ़िया लोकेशन पे स्पॉन हुए हैं। सामने ही एक विलेज है, तो जल्दी से उधर विलेज की तरफ चलते हैं। और इसमें हमारा मेन मोटिव होगा कि हमें विदर स्केल विदर बॉस को मारना है। तो चलिए खेलते हैं। क्या पर सामने ही एक जंगल भी है, तो चल जल्दी से जंगल में जाके हम वुड कलेक्ट कर लेते हैं ताकि हम क्राफ्टिंग टेबल और अदर एसेंशियल आइटम्स बना सके। यहाँ पर दो गाय भी खड़ी दिख रही है और डिवाइस की वजह से हम सिर्फ वही विदर बॉस को मारेंगे, ना कि एंडर ड्रैगन को, क्योंकि इसमें नेदर में जाने पे ही लैग होता है। तो आगे अब मैं इस पेड़ को तोड़ लेता हूँ, तब तक का पार्ट हम स्किप कर देते हैं। तो आप देख रहे हैं हमने काफ़ी सारी एसेंशियल वुड इकट्ठा कर लिया है ताकि हम अपने लिए टूल्स और क्राफ्टिंग टेबल तो बना ही सके, थोड़ा बहुत रहने के लिए झोपड़ी टाइप का भी बना ले। तो चलिए अब सामने के विलेज में चलते हैं, विलेज को लूट के देखते हैं विलेज के अंदर क्या है। उससे पहले हमें अपने ओक लॉन्ग्स को हम प्लैंक्स में कन्वर्ट कर लेते हैं। अब हम पे काफ़ी सारी वुड आ चुकी है जिससे हम क्राफ्टिंग टेबल बना सकते हैं। तो अब हम रेसिपी में जाके क्राफ्टिंग टेबल बनाएंगे। तो चलिए जल्दी से आगे चलते हैं। तो आगे हम पहुंच चुके हैं विलेज के एकदम पास। हम धीरे धीरे जा रहे हैं एकदम डेजर्ट में गर्मी के मौसम में। तो अब हम यहाँ पे पहुंच चुके हैं। यहाँ सामने दो तीन घर है, तो जल्दी से जाके देखते हैं इनके अंदर क्या क्या लूट है। अरे वाह, यहाँ तो पे यहाँ पे तो दो दो गाय खड़ी है, जिससे हम अपना फार्म भी इजीली यहीं पे बना लेंगे इन्हीं के विलेज में। तो विलेज को लूटने से पहले हम अपना एक टेम्परेरी बेस टाइप का बना लेते हैं। उसके लिए हम ये जो सामने आप पहाड़ टाइप का देख रहे हैं दर्द का, इसको हम थोड़ा सा चपटा करेंगे, तो वो पार्ट हम स्किप कर देंगे यहाँ से। तो अब हमने इस पूरे के पूरे इलाके को थोड़ा चपटा टाइप का कर लिया है ताकि यहाँ पर हम अपनी टेम्परेरी झोपड़ी बना सकें। एकदम माउंटेन साइड हाउस बनाएंगे, वो अगली video में बनाएंगे। अभी हम बस टेम्परेरी सा घर बनाएंगे। इस पार्ट को अब मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो अभी आप देख पा रहे हो हमने एकदम घटिया सा घर टाइप का तैयार कर दिया है जिसका कोई भी लॉजिक नहीं है। देख ही रहे हो एकदम घटिया सा बना दिया। अब यहाँ डर्ट वर्ट करके कुछ कलाकारी वगैरह करते हैं। अब मैं यह पार्ट हटा के आपको सीधा पूरा घर बना के मिलता हूँ।
अब हमारा फालतू सा घर तो तैयार हो गया। अब हम क्राफ्टिंग टेबल में थोड़े बहुत अपने टूल्स क्राफ्ट कर लेते हैं, जैसे के लिए वुडन पिकैक्स और सवल एक्सेट्रा। अभी हमने सिर्फ पिकैक्स ही बनाई है और बाकी थोड़े से स्लैब बनाया है ताकि हम ऊपर थोड़े बहुत लगा सकें। लेकिन अभी रात का टाइम हो चुका है, लेकिन पहले लगा ही देते हैं। तो ये देखिए एक दो तीन चार ऐसा हम लगाते जा रहे हैं ताकि हमारा घर अच्छा लगे। लेकिन हमारे स्लैब्स ख़त्म हो गए हैं। तो अब रात हो चुकी है, एकदम मोब्स का आने का टाइम हो गया है। विलेज देखो कैसे चमचमा रहा है। तो हम सीधा इसे ही लूटने चलेंगे धीरे धीरे। तो चलो जल्दी से विलेज के उधर चलते हैं, सामने वाले घर में जाके देखते हैं क्या है। यहाँ पर एक पागल विलेजर सो रहा है, अब हम उसे उठा उठा के भगाएंगे इसी के घर से। पहले हम ब्रेड और जो इसके चेस्ट में फालतू का सामान पड़ा है वो ले ही लेते हैं। अब हटे यहाँ से, इसे उठाते अब। और अब ये बेड हमारा हो गया, हम यहाँ पे सोएंगे। अब गुड मॉर्निंग, अगले दिन में आपका स्वागत है। अब ये बेड भी मैंने तोड़ के ले लिया है, ये मैं अपने घर में लगाऊंगा। लेकिन ये क्या, एक एंडरमैन आ गया, इसकी आंखों में नहीं देखना। ओह, एंडरमैन मेरे को मारने लग रहा है, गया मैं तो। कोई नहीं, हम रिस्पॉन्ड करते हैं, पास ही रिस्पॉन्ड होया, जल्दी से जाके अपना सामान ले लेते हैं। काश वो एंडरमैन ना हो वहाँ पे। तो जल्दी जल्दी हम जाते जा रहे हैं धीरे धीरे। सामने एक गोलम भी खड़ा है और विलेजर भी वही घूम रहा है अपना नाचता हुआ। तो हम जल्दी से पहुंच चुके हैं। ये दिख गया हमारा सामान, यहीं पे पड़ा है। तो अब हम अपना सामान उठा लेंगे और अब हम अपने घर के अंदर जाते हैं। एकदम बाहर से थोड़ा बहुत ठीक ठाक लग रहा है, लेकिन हम इसकी हालत अगले एपिसोड तक बढ़िया कर देंगे। अब यहाँ एक बेड लगा देते हैं। लो बेड भी लग गया, एकदम बढ़िया घर बन गया है। और अब मैं आपको थर्ड मोड में जाके दिखाता हूँ, थर्ड पर्सन फ्रंट में क्या हमारा घर कैसा दिख रहा है। तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है हमारा घर। सो आज के एपिसोड में इतना ही। Good bye, tata, bye bye. अब मिलेंगे।